आउनलाइन ट्राफिक चालान शुरू होने के बाद कई बार जाने अन जाने में नियम तूटने पर तुरंत इचालान कट जाता है किसमत वाले हुए तो शायद इसका मेसेज आपके रेजिस्टर्ड मुबाइल नंबर पर आ भी सकता है और नहीं भी अब इसके लिए आपका मुबाइल नंबर रेजिस्टर्ड होना चाहिए लेकिन कई बार हमें इसका पता भी नहीं चलता है अच्छे बात ये है कि आप खुद ऐसा कर सकते हैं और इसके लिए आपको कहीं जाने की भी जरूरत नहीं होगी क्योंकि सब आउनलाइन है आपको आउनलाइन चालान का स्टेटस चेक करना है और कटे हुई इस चालान को आउनलाइन भरना है ये होगा कैसे ये हम बताएंगे आपको सरकार ने भारत में नया मोटर वीकल एक्ट लागू किया है जिसके चलते ट्रैफिक नियमों को तोड़ने पर भारी जुर्माना लगाया जा सकता है सरकार ने सड़क पर कैमरे और अने सेंसर भी लगाए हैं जिससे अधिकारियों के लिए नियमों को तोड़ने वाले लोगों पर जुर्माना लगाना आसान हो गया है इसलिए जरूरी है कि आप भी समय समय पर इसको चेक करते रहें चलिए जानते हैं कि खुद घर बैठे कैसी आप ऑनलाइन स्टेटस चेक कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको e-chalan.parivahan.gov.in पर जाना होगा यहाँ आप चेक चालान स्टेटस पर क्लिक कीजिए अब आपको चालान नमबर, वाहन नमबर और ड्राइविंग लैसेंस नमबर यानि की डियल चुन्ने कवी कल्प मेरेगा यहाँ अपनी डीटेल्स पर एंटर करने के बाद आपको चालान का पता चल जाएगा अब स्क्रीन पर नजर आएगा कि आपके वाहन पर ट्राइफिक चालान क्या है और उसका स्टेटस क्या है अब यह भी जान लेते हैं कि ट्रैफिक चालान का ऑनलाइन भुगतान कैसे कर सकते हैं तो एक बार चालान डिटेल्स नजर आने पर आपको वेवसाइट पर online payment करने के option भी नजर आएंगे। इसके बाद चालान डिटेल्स इंटर करके Pay Now बटन पर क्लिक करिए। आपके नमबर पर भेजे गए OTP से अपना mobile नमबर verify कीजिए। ऐसा करने के बाद आपको स्टेट के e-चालान payment वेवसाइट पर भेज दिया जाएगा जहां आप पर fine लगाया गया है। अब अपने credit card या debit card या फिर internet banking का भी इस्तेमाल करके भुकतान कर सकते हैं। अब ये तो रहे आपकी सुविधा सुविधा की बाते लेगिंग इस सब के बावजूद जो सबसे महत्वपुर्ण और आखरी बात है। हमेशा नियमों का पालन कीजिए, हेलमेट पहनिए और सीट बेल्ट लगाना मत भूलिए। आज के लिए बस इतना ही बने रहे नियूज वाल इंडिया के साथ।